हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Abhay Gupta steno पर। तो आज डिक्टेशन नंबर दूसरा है, जो कि पाँच सेकंड में स्टार्ट होगा। महोदय, हर कार्यालय, मंत्रालय, विभाग में राजभाषा कार्यान्वयन समितियों का गठन किया गया है। जैसे कि हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है। इसकी पूर्ति के लिए 27 अप्रैल 1960 को राष्ट्रपति ने यह आदेश जारी किया कि सरकारी कार्यालयों आदि में जिन अधिनियमों, सांविधिक, असांविधिक संहिताओं, नियमों, पुराने रजिस्टरों तथा अन्य प्रक्रिया साहित्य सामग्री का अनुवाद विधि विभाग के राजभाषा खंड द्वारा और गैर सांविधिक प्रकार के अनुवाद केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो द्वारा किए जाते हैं। अस्थायी प्रकार की सामग्री जैसे संकल्प, सामान्य आदेश, संसद के समक्ष प्रस्तुत होने वाली सामग्री व रिपोर्ट आदि के अनुवाद की व्यवस्था संबंधित मंत्रालयों व विभागों द्वारा की जाती है, ताकि भाषा के स्वरूप को सुनिश्चित, सुबोध और सरल बनाया जा सके। अनुवाद अपने आप में कठिन प्रक्रिया है, इसलिए इस प्रक्रिया को कई हाथों में जाने से बचाया गया है, जिससे भाषा की एकरूपता तथा सरलता बनी रहे। इसके लिए प्रशासनिक शब्दों का मानकीकरण किया गया है। इसके लिए वहाँ हिंदी अधिकारियों तथा अनुवादकों की व्यवस्था की गई है। सभी मंत्रालयों, विभागों तथा बड़े बड़े कार्यालयों में अनुवाद की समुचित व्यवस्था हो चुकी है। केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो ने अनुवाद प्रशिक्षण का भी पाठ्यक्रम चालू किया है। इसने प्रशिक्षण का स्तर ऐसा बनाया है जिससे कि अनुवादकों में आत्मविश्वास पैदा हो जाता है।
हमें अनुवाद के द्वारा हिंदी में काम करने वालों को प्रोत्साहित करना होगा। यह तभी हो सकता है जब अनुवाद में सरलता, स्वाभाविकता, स्पष्टता आदि हो। संसार में वही भाषा आगे बढ़ सकती है जिससे, जिसमें अन्य भाषाओं के शब्दों को पचाने की शक्ति होती है। हिंदी को समृद्ध तब भी बनाया जा सकता है जब उसमें अन्य भाषाओं को पचा लिया जाए। इसलिए अनुवादकों को इन बातों का ध्यान रखना होगा। अनुवाद कार्य जटिल है, इसलिए यदि अनुवाद के बजाय हिंदी में सोचना आरंभ किया जाए और फिर अपने विचारों को प्रकट किया जाए तो इससे कुछ हद तक समस्या सुलझ सकती है, जिससे वाक्य रचना सीधी सादी होगी। यदि अनुवाद बिना सोचे समझे या अक्षरशः किया जाए तो उससे अर्थ का अनर्थ निकल सकता है। सरकारी कर्मचारियों और अधिकारियों पर ज़िम्मेदारी है कि वे सरकारी कामकाज में हिंदी के प्रयोग संबंधी नीति का पालन करें और जो लक्ष्य निश्चित किए गए हैं उन्हें प्राप्त करें। इसके लिए हमें हर संभव प्रयत्न करना होगा। समाप्त। जो भी लोग नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्रतिदिन दो डिक्टेशन इस चैनल पर अपलोड होगा। धन्यवाद।